सरदार Bhagat Singh कितना स्वाध्याय करते थे, कितनी पुस्तकें पढ़ते थे। सरदार Bhagat Singh 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस से लेकर 23 मार्च 1931 तक 716 दिनों तक जेल में रहे। उन 716 दिनों में 300 पुस्तकें सरदार Bhagat Singh ने पढ़ी, और पतली पतली पुस्तकें नहीं, 300 300 400 400 पन्नों की पुस्तकें सरदार Bhagat Singh ने पढ़ी। 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस से 23 मार्च 1931, 716 दिनों में। और जेल में कोई लाइब्रेरी नहीं थी। ये तो तब है जब हर पुस्तक का नाम याद करके, पब्लिकेशन नाम याद करके और लेखक का नाम याद करके व्यक्ति जो मिलने वाले आते थे उनसे पुस्तकें मंगवानी पड़ती थी। सरदार Bhagat Singh का पुस्तक और pistol का 24 घंटे का साथ था। वो ये कहते थे कि जब तक हम स्वाध्याय नहीं करेंगे, जब तक बार-बार नहीं पढ़ेंगे, तब तक हम अपने देश की सेवा भी अच्छी तरह से नहीं कर सकते।